Hi guys, welcome back to my channel. आज बनाएँगे हम लोग Chicken Afgani. एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत टेस्टी लगती है डिश। इसे बनाना बहुत इजी है। आपको अगर पसंद आती है डिश तो लाइक करना मत भूलिएगा, चैनल को शेयर कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अब चलते हैं आप लोग हम लोग अपनी डिश की तरफ। सबसे पहले तो यहाँ मैंने धनिया पत्ती ली है स्टेम के साथ और यहाँ मैंने मिर्च ली है। मिर्च के ऊपर का जो होता है उसे हटा देंगे हम लोग और जड़ भी हटा देंगे धनिया की। यहाँ मैंने दही लिया है। अब दही, धनिया पत्ती और मिर्च को पीस कर पेस्ट बना लेंगे। इसमें हम लोग आधा चम्मच डालेंगे भुना हुआ ज़ीरा पाउडर, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर कुटी हुई काली मिर्च है, नमक एक चम्मच। इसके अलावा हम लोग डालेंगे लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच, थोड़ा सा कम ही एक चम्मच से है क्योंकि हरी मिर्च डाली है मैंने। इसमें डालेंगे गरम मसाला पाउडर, होममेड गरम मसाला यूज़ किया है मैंने आधा चम्मच। और इसे हम लोग मिक्स कर लेंगे। ये मैंने मिक्स कर दिया। इसमें हम लोग अपने चिकन के पीसेस डाल देंगे। ये मैंने पीसेस रख दिए है। अब इसमें सबसे जो मोस्ट चीज़ होती है उसे मैं अभी डालना भूल गई हूँ, इसे मैं मिक्स कर दूँ उसके बाद डालती हूँ। अब इसमें हम लोग डालेंगे जिंजर गार्लिक का पेस्ट। दो चम्मच यहाँ मैं जिंजर गार्लिक का पेस्ट डाल रही हूँ। इसे भी मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद कम से कम एक घंटे के लिए इसे आपको फ्रिज में रखना है। अगर आप तीन से चार घंटे रखते हैं तो और ज़्यादा बेहतर है। अब इसमें डालेंगे चाट मसाला आधा चम्मच, मलाई या क्रीम आधा कप। इसे भी हम लोग अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा पहले मैं नींबू मिला दूँ, सिर्फ कुछ बूंदे ही हम लोगों को नींबू के रस की मिलाना है। ऑयल को गर्म होने के लिए रख दिया है। ऑयल गर्म हो चुका है हमारा। अब इसमें एक एक करके हम लोग अपने चिकन के पीसेस जो हैं सब इसमें रख देंगे फ्राई पैन में पास पास। और इसके बाद गैस की फ्लेम जो है हम लोग मीडियम स्लो रखेंगे। अब यहाँ जो करी बची है इसे मैं बाद में बताऊंगी क्या करना है। इसे हम लोग ढक देंगे और ढक कर इसे फ्राई करेंगे। थोड़ी देर के बाद हम लोग अपना ढक्कन खोल के जो चिकन की पीसेस हैं उन्हें पलटा देंगे ताकि इक्वली हम लोगों के अच्छे से फ्राई हो जाएं। कम से कम छः से सात मिनट के बाद ही आप इसे खोलिएगा। उसके बाद इसे हम लोग पलटाने के बाद इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। गैस की फ्लेम यहाँ मैंने फुल कर दी है। अब इसमें जो करी बची थी उस करी को डाल देंगे और थोड़ा सा पानी मिला के लगभग एक कप मैंने सारी करी इसमें डाल दी है। जो हमारे यानी मसाले जो बचे थे उसे हमने डाल दिया है और इसे मीडियम फ्लेम पर ही हम लोग अब भून लेंगे। गैस की फ्लेम मैंने फिर मीडियम कर दी है।
ये देखिए, चिकन से भी थोड़ा सा पानी आया था और जो हम लोगों का मसाले का पानी था, उन सबसे क्या हमारा चिकन जो है अच्छे से गल भी जाएगा। फ्राई तो पहले ही हो चुका था, सारा जो मसाला है वो इसमें कवर हो जाएगा। इतनी देर तक इसे हमें भूनना है। अगर आपको लगता है कि आपका जो मसाला है उसमें पानी ज़्यादा है तो गैस की फ्लेम फुल कर दीजिए। ये हमारा मसाला बिल्कुल भुन के रेडी हो गया था। चिकन की पहले हम लोगों ने पीसेस निकाले, फिर ऊपर से इसमें जो मसाला बचा था वो मसाला डाल देंगे। ये मैंने डाल दिया। अब ये हमारा Chicken Afgani खाने के लिए एकदम रेडी है। इसके ऊपर डालेंगे हम लोग धनिया पत्ती और इसे हम लोग गर्मा गर्म सर्व करेंगे। अगर आप खट्टा कम खाते हैं तो जब हम लोगों ने एंड में नींबू डाला था उसे मत डालिएगा। और अगर आप लोगों को खट्टा पसंद है तो कोई बात नहीं, क्योंकि दही और नींबू दोनों में खटास होती है, इसलिए आप अपने अकॉर्डिंग ही नींबू को डालिएगा। आप पसंद आए तो लाइक और शेयर और कमेंट्स करना मत भूलिएगा। Thanks for watching.